Hello everyone, welcome to Zone Tech online classes on Zone Tech digital. So अगर अपन बात करेंगे तो SSC je का मेंस की जो टेस्ट सीरीज चल रही है उसकी अगर मैं बात करूँगा, पाँच तारीख को जो एग्ज़ाम हुआ है, पाँच तारीख को जो एग्ज़ाम हुआ है उसको अपन डिस्कस करने वाले हैं। इसमें आपका स्कोर क्या रहा और इसका सॉल्यूशन क्या है पेपर का, ठीक है ना। पाँच तारीख को जो हमारे पास एग्ज़ाम हुआ है उसकी अपन बात करने जा रहे हैं, <clears throat> जिसमें अगर सब्जेक्ट के कंसिडरेशन की अगर बात की जाए तो हमारे पास इरिगेशन है, प्लस हमारे पास हाइड्रोलॉजी है, प्लस हमारे पास क्या एनवायरनमेंट, क्या है एनवायरनमेंट। तो ये तीन सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन का आपका सब्जेक्ट वाइज टेस्ट हुआ था, जिसमें अगर मैं बात करूँगा पहले क्वेश्चन की, पहले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँगा तो पहला जो क्वेश्चन है उसका जो हमारे पास ए पार्ट है वो है हमारे पास a zero point five metre diameter, diameter gravity well is being pumped at a steady rate of fifteen hundred litres per minute, full stop. The drawdowns of six meter and two meter were observed in nearby test wells at distances of six meter and sixteen meter from the well being pumped respectively after steady state has been reached, full stop. Assume the well to be fully penetrating, full stop. The bottom of the well is hundred meter below the undisturbed ground water table, assuming that all observed points lie on Dupuit's curve, compute the drawdown in the well being pumped. कि कितना ड्रॉडाउन वहां से किया जा सकता है उसको अपन को कैलकुलेट करना है। क्वेश्चन जो है वो फिफ्टीन मार्क्स का है। तो अगर <clears throat> क्वेश्चन में जो भी आने पास डिस्चार्ज वगैरह, जो भी आने पास हाइट वगैरह गिवन है, इन सबको मिलाते हुए आपको क्या करना है, पहले सबसे पहले आपको डायग्राम बनाना है, ठीक है ना। और आप लोगों से जो पूछा गया है वो पूछा गया है ये ड्रॉ डाउन एस डब्ल्यू, क्या पूछा गया है एस डब्ल्यू के ड्रॉ डाउन हमारे पास यहाँ से कितना हुआ है ये आपसे पूछा गया है। एस वन हमें दे रखा है सिक्स मीटर, एस टू हमें दे रखा है टू मीटर, एच वन और एच टू की अगर अपन बात करें, एच वन एच टू जो हमारे पास होगी वो हमारे पास जो यहाँ से लेकर यहाँ तक की हमारे पास बॉटम तक की या हार्ड स्ट्रेटा तक की जो हमारे पास हाइट है ये एच वन है और ये हमारे पास क्या है एच टू। टोटल जो हम लोगों को हाइट दे रखा है वो दे रखा है हम लोगों को हंड्रेड मीटर, कितना दे रखा है हंड्रेड मीटर, ठीक है। <clears throat> डायमीटर जो हम लोगों को दे रखा है वेल का वो दे रखा है जीरो पॉइंट फाइव मीटर और रेडियस जो हमको दे रखी है कितनी कितनी डिस्टेंस पे, तो वो दे रखी है R one equals to six metre और R two equals to sixteen metre, ठीक है।
तो डायमीटर ऑफ द वेल हमारे पास कितना हो गया, 0.5 मीटर। अगर मैं स्टेडी स्टेट डिस्चार्ज की अगर मैं बात करूंगा तो डिस्चार्ज जो हमारे पास है वो हमारे पास हम लोगों को दे रखा है किसमें, हम लोगों को दे रखा है लीटर पर, लीटर पर मिनट में अपन को दे रखा है। इसको अपन ने कन्वर्ट कर लिया सबसे पहले किसमें, मीटर क्यूब पर सेकंड में। मीटर क्यूब पर सेकंड में कन्वर्ट करने के बाद जैसा कि हमें पता है कि ड्यूपेट्स का जो हमारे पास फार्मूला है फॉर अनकन्फाइंड एक्यूफर, वो है हमारे पास, वो है हमारे पास Q equals to pi into K bracket में एच टू का whole square minus H one का whole square upon L N of R two upon R one. तो अगर अपन बात करेंगे हाइट ऑफ वाटर टेबल की, height of water table above the base of ball well at distance R one, अगर आर वन पर अगर अपन बात करें तो देखिए <clears throat> एच वन जो हमारे पास हो जाएगा वो टोटल हाइट हमारे पास कितनी है, एच वन, मतलब ये हाइट अपन को निकालनी है। टोटल हाइट हमारे पास हंड्रेड एच नॉट, अगर मैं इसमें से इसको अगर मैं माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा, एच वन हमारे पास निकल के आ जाएगा। तो एच वन हमारे पास निकल के आ गया कितना, 94 मीटर। सिमिलरली अगर मैं बात करूंगा एच टू की, height of water table above the base of wall well at distance of R two, तो अगर एच टू की अगर बात करूं तो हंड्रेड में से अगर हंड्रेड में से अगर मैं एच टू को माइनस कर दूंगा तो मेरे पास निकल के आ जाएगा स्मॉल एच टू। दोनों वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट करने के बाद, आर वन और are to को यहाँ पे पुट करने के बाद, डिस्चार्ज को यहाँ पे पुट करने के बाद अपन अगर बात करें तो अपन ने यहाँ से क्या निकाला सर, पाई के, क्या निकाला, पाई के, जो कि हमारे पास ये आया। Using Dupuit's formula between R W and R one. तो अगर मैं बात करूंगा कि अगर मैं ड्यूपिट्स, ड्यूपिट्स का फार्मूला लगाएंगे अपन किसके बीच में, किस किस के बीच में, ड्यूपिट्स का अगर अपन फार्मूला लगाएंगे <clears throat> इसके जो हमारे पास वेल है इसके और एच वन के बीच में अगर अपन लगाएंगे, आर वन के बीच में अगर अपन लगाएंगे, फर्स्ट अगर उसकी अगर अपन एक्विफर की बात करेंगे उसके बीच में अगर लगाएंगे तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँगा एट, जब मेरे पास रेडियस जो होगी वो आर डब्ल्यू के बराबर है तो height of water table above the base of the wall किसके बराबर होगी, एच, एस डब्ल्यू के मान लिया हमने। और जब हमारे पास रेडियस होगी आर वन के बराबर तो जो हमारे पास हाइट होगी वो किसके बराबर होगी, एच वन के बराबर होगी। इसीलिए हम लोगों ने डिपिट्स का जो हमारे पास फॉर्मूला है इसमें सारी चीज़ें पुट की अपन ने, ठीक है ना। और पुट करने के बाद अगर अपन बात करें यहाँ से, पुट करने के बाद अगर अपन यहाँ से बात करेंगे तो यहाँ से अपन ने क्या कैलकुलेट कर लिया, एच डब्ल्यू जो कि आ रहा है कितना, 97.672 मीटर, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ड्रॉ डाउन, अब एच डब्ल्यू हमारे पास आ चुका है तो अब तो ड्रॉ डाउन निकालना है, एस डब्ल्यू निकालना है। एस डब्ल्यू क्या हो जाएगा, ऊपर से अगर अपन बात करें तो 100 मीटर में से अगर मैं एच डब्ल्यू को माइनस कर दूंगा तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा, ड्रॉ डाउन। यही आपका क्या है सर आंसर, यही आपका क्या है आंसर है 20.328 मीटर। अगर इतना आंसर आपका आ रहा है तो बिल्कुल आपको मार्क्स जो दिए जाएंगे वो 15 मार्क्स यहाँ पे दिए जाने वाले हैं, ठीक है। अगर फर्स्ट क्वेश्चन की बी पार्ट की अगर मैं बात करूं तो बी जो हमारे पास पार्ट है वो क्या है, a sandy loam soil holds water at 140 mm per metre depth between field capacity and permanent wilting point.
ये सैंडी लोम सॉइल हम लोगों को दे रखी है जो कि वाटर को हेल्ड कर रही है किससे, 140 mm per metre depth between the field capacity and the permanent wilting point. Full stop. The root depth of the crop is 30 centimetre, root depth दे दी अपन को, ठीक है। And the allowable depletion of water is 35%। जो वाटर का जो हमारे पास डिप्लेशन है वो कितना दे रखा है, 35%। Full stop. The daily water use by the crop is 5 mm per day. Full stop. The area to be irrigated, the area to be irrigated is, is 60 hectare and water can be delivered at 28 LPS. Full stop. The surface irrigation application efficiency is 40%. Full stop. There are no rainfall and ground water contribution. ना तो यहाँ पे कोई रेनफॉल है और ना ही यहाँ पे ग्राउंड वाटर का कोई कंट्रीब्यूशन है। तब आप बताइए क्या क्या बताना आपको। Determine allowable depletion depth between the irrigations, frequency of the irrigation, net application depth of water, volume of water required और time to irrigate 4 hectare plot. इतने एरिया को प्लॉट करने के लिए या इरिगेट करने के लिए कितना टाइम हमें रिक्वायर्ड होगा, ये सारी चीज़ें हम लोगों से पूछी हैं। तो ये तो हमें गिवन है, क्या क्या गिवन है, moisture holding, holding capacity of soil per metre depth of the soil कितनी दे रखी है सर, 140 एम एम, ठीक है। रूट डेप्थ जो अपन को दे रखी है वो 30 सेंटीमीटर दे रखी है। अलाउेबल डिप्लेशन ऑफ वाटर कितना दे रखा है, 35%। Daily water use by the crop कितना दे रखा है, 5 M M per day. Area to be irrigated कितना दे रखा है, 60 हेक्टेयर। अगर हेक्टेयर से अपन ने मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट कर लिया। Rate of delivery of water कितना दे रखा है, <clears throat> 28 LPS। और अगर मैं बात करूँगा इरिगेशन एप्लीकेशन एफिशिएंसी जो हम लोगों को दे रखी है वो कितनी दे रखी है, 40%। तो अगर मैं बात करूँगा जो हमारे पास फॉर्मूला होता है क्या, moisture storage capacity of the soil, वो किसके बराबर होता है हमारे पास, depth of water stored in the root zone, depth of मतलब जो हमारे पास मॉइस्चर स्टोर स्टोरेज की कैपेसिटी जो हमारे पास है सॉइल की, वो किसके बराबर होगी, जितनी डेप्थ ऑफ वाटर है रूट जोन में स्टोर्ड, ठीक है ना, बिल्कुल। ये हमें दे रखी है कितनी सर, 140 mm पर मीटर। अगर मैं इसकी बात करूं तो 140 mm पर metre into, into root depth of the crop से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं इसमें, तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगी, मेरे पास निकल के आ जाएगी moisture storage capacity of the soil, या फिर मैं बोलूँ depth of water stored in the root zone, ये मेरे पास निकल के आ जाएगी। कितनी आ गई, 42 mm। फिर अगर मैं बात करूंगा, अपन से पूछा है allowable depletion depth between the irrigation, तो ये जो मेरे पास कहीं ना कहीं रूट डेप्थ जो मेरे पास निकल के आई है, ऊपर जो दे रखा है वो कितना दे रखा है इसका 35%, तो इसका 35% लिया तो हमारे पास कितना आ गया 14.7, कितना आ गया 14.7। फिर बात कर रहा है वो किसकी, फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन की। किसकी बात कर रहा है सर, फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन की बात कर रहा है। फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन हमारे पास क्या होती है, ये हमारे पास होती है allowable depletion depth between the irrigation upon daily water use by the crop. तो जो हमारे पास allowable depletion depth between the irrigation है वो अपन ने ये निकाल ली, ये अपन ने निकाल ली, कितनी आई है अपने पास 14.7। डेली वाटर जो यूज हो रहा है वो कितना हो रहा है, वो हो रहा है 5 एम एम। कितना हो रहा है, 5 एम एम। अगर मैं उससे डिवाइड करूंगा तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा, फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन, जो कि होगा मेरे पास कितना, 2.94 डेज। कितना होगा, 2.94 डेज।
फिर अगर मैं बात करूं नेट एप्लीकेशन डेप्थ की, तो नेट एप्लीकेशन डेप्थ मेरे पास जो हो जाएगी, नेट एप्लीकेशन डेप्थ जो हमारे पास हो जाएगी, जो हमारे पास कहीं ना कहीं allowable depletion depth between irrigation निकल के आई है, उसकी अगर मैं बात करूंगा तो उसका मेरे पास इरिगेशन एप्लीकेशन एफिशिएंसी कितनी दे रखी है सर, 40%। कितनी दे रखी है, 40%। तो अगर मैं इसके, अगर मैं 40% से यहाँ पे डिवाइड करूंगा तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा, नेट एप्लीकेशन डेप्थ जो कि कितनी निकल के आ जाएगी, 36.75 mm, ठीक है। कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर रिक्वायर्ड है, वॉल्यूम ऑफ वाटर रिक्वायर्ड, तो जितना एरिया अपन को इरिगेट करना है into <coughs> net application depth of water, तो net application depth of water अपन निकाल चुके हैं। एरिया कितना इरिगेट करना है ये अपन को गिवन है, एरिया टू बी इरिगेटेड कितना करना है, area to be irrigated sixty hectare या फिर sixty into ten power four metre square. तो एरिया हमारे पास हो गया sixty into ten power four metre square into कितना नेट एप्लीकेशन डेप्थ कितनी हमारे पास thirty six point seven five, और इसको भी मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ से हमारे पास जो आया वो कितना आया, twenty, twenty two point zero five into ten power six litre, कितना आया, 6 लीटर। फिर अगर अपन बात करें volume of water required to be irrigate four hectare plot, ये तो हमारे पास किसके लिए निकल के आया था, 60 हेक्टेयर के लिए। और अगर मैं 4 हेक्टेयर के लिए अगर मैं बात करूँगा तो 4 हेक्टेयर में भी इससे अगर अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना निकल के आएगा, one point four seven into ten power six litres. कितना टाइम रिक्वायर्ड है 4 हेक्टेयर प्लॉट को इरिगेट करने के लिए, तो जितना वॉल्यूम ऑफ वाटर रिक्वायर्ड है वो upon rate of delivery of water, कितने रेट से अपन डिलीवरी कर रहे हैं वाटर में और कितना वॉल्यूम वो इरिगेट कर रहा है, ठीक है ना, या कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर रिक्वायर्ड है इरिगेशन के लिए और कितने रेट से अपन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो अगर मैं इसको डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा सर, टाइम निकल के आ जाएगा। क्या निकल के आ जाएगा, टाइम। सिंपल सी बात है, यूनिट कन्वर्जन है, वहीं से किया। तो अगर आपका इतना आंसर ये सब मैच कर रहे हैं तो इसका मतलब आपको मार्क्स पूरे मिलने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद अगर अपन बात करें तो सी पार्ट जो है फर्स्ट क्वेश्चन का, ये क्या है, design a lined canal to carry 100 metre cube per second on a slope of 1 in 2500 full stop. The maximum permissible velocity is 2 metre per second comma n equals to 0.013 in Manning's formula and the side slope is, side slope is 1.25 horizontal to ratio 1 vertical, ठीक है। तो अगर अपन बात करें डिस्चार्ज अपन को गिवन है, डिस्चार्ज अपन को गिवन है, स्लोप अपन को दे रखी है कितनी सर, स्लोप कितनी हो जाएगी हमारे पास one upon twenty five hundred. Maximum permissible velocity given है 2 मीटर पर सेकंड, मैनिंग्स का कॉफिशिएंट अपन को गिवन है 0.013, ठीक है ना, बिल्कुल। और साइड स्लोप जो दे रखी है वो 1.25 से लेके 1 वर्टिकल <coughs> ये अपन को गिवन है, ठीक है ना, बिल्कुल। और ये स्लोप अपन को मेन गिवन है मैनिंग्स फॉर्मूले वाली, ठीक है, बिल्कुल। <coughs> तो अगर मैं बात करूं हॉरिजॉन्टल टू वर्टिकल, इसका मतलब ये कॉट का रेशियो दे रखा है अपन को, कॉट का रेशियो अगर ये है मेरे पास तो टेन को one upon one point two five, तो टेन कितना हो गया, टेन थीटा इक्वल्स टू हो गया मेरे पास 0.8।
इसका अगर मैं इनवर्स लूंगा तो मेरे पास एंगल जो आ जाएगा वो आ जाएगा 38.66 डिग्री। अगर रेडियन में अगर मैं कन्वर्ट करूंगा तो रेडियन में आ जाएगा मेरे पास 0.6747, ठीक है ना, बिल्कुल। तो अगर अपन बात करें, अगर अपन बात करें, अगर अपन इसको अगर डिज़ाइन करेंगे, ठीक है ना, बिल्कुल, कैनाल को अगर, अगर अपन डिज़ाइन कर रहे हैं तो डिज़ाइनिंग में कैनाल की में डायमेंशंस की बात होगी सर, ठीक है ना, बिल्कुल। कितनी डेप्थ अपन को रिक्वायर्ड है, कितनी डेप्थ यहाँ पे हो सकती है हमारे पास और कितनी जो हमारे पास विड्थ है उसकी अपन बात कर सकते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। तो अपन ने कैनाल का यहाँ पे डायग्राम बनाया। मैनिंग्स फार्मूला से अपन को क्या पता है सर, मैनिंग्स फार्मूला होता है हमारे पास V equals to one upon N R की पावर टू बाई थ्री और एस की पावर वन बाई टू। वी हमारे पास गिवन है, एन हमारे पास गिवन है, आर की power two by three into one upon twenty five hundred की पावर वन बाई टू। तो यहाँ से अपन ने क्या निकाल लिया सर, हाइड्रोलिक मीन रेडियस। क्या निकाल लिया, हाइड्रोलिक मीन रेडियस। यहाँ से अपन ने हाइड्रोलिक मीन रेडियस निकाल ली। और एरिया जो हमारे पास होता है वो होता है डिस्चार्ज अपॉन वेलोसिटी। तो हमने क्या निकाल लिया, एरिया निकाल लिया। अब हाइड्रोलिक मीन जो मेरे पास रेडियस होती है वो हमारे पास होती है कहीं ना कहीं हाइड्रोलिक रेडियस जो हमारे पास होती है वो क्या होती है, एरिया अपॉन वेटेड पेरीमीटर। तो पेरीमीटर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा एरिया अपॉन हाइड्रोलिक रेडियस। तो यहाँ से अपन ने पेरीमीटर भी निकाल लिया, पेरीमीटर हमारे पास आ चुका है। तो अगर मैं बात करूँ, अगर मेरे पास एक लाइन कैनाल है और ट्रेपेजॉइडल अगर सेक्शन है तो उसके लिए अगर मैं एरिया की बात करूँगा तो कितना हो जाएगा हमारे पास V Y plus Y square theta plus cot theta, ठीक है ना, बिल्कुल। यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से बी और वाई एक दो अननोन है हमारे पास, एक इक्वेशन हमारे पास ये बन गई और दूसरी इक्वेशन बन जाएगी अपने पास किसकी, पेरीमीटर की, किसकी, पेरीमीटर की। वो हमारे पास क्या है, P equals to V plus two Y bracket में थीटा प्लस कॉट थीटा। दूसरी इक्वेशन अपने पास ये बन चुकी है, दूसरी इक्वेशन अपने पास ये बन चुकी है। दोनों दो अननोन है हमारे पास और दो ही हमारे पास इक्वेशन है, तो दोनों इक्वेशन से और दोनों अननोन को अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो वाई तो कितना आ गया 1.635 मीटर, ठीक है ना, बिल्कुल। और बी हमारे पास कितना आ गया सर, बी हमारे पास आ गया 27.43 मीटर, ठीक है ना, बिल्कुल। तो यही अपन से पूछा था, क्योंकि अपन डिजाइन कर रहे हैं तो डिजाइन में हमेशा हम किसकी बात करते हैं सर, डिजाइन में हमेशा हम किसकी बात करते हैं, उस सेक्शन के डायमेंशंस की, ठीक है ना, डायमेंशंस निकाल दी, ठीक है। <clears throat> डेप्थ ऑफ फ्लो निकाल दी अपन ने वाटर की और विड्थ ऑफ द सेक्शन निकाल दी। डी पार्ट जो है इसका वो क्या है, discuss the factors affecting the duty of water. ऐसे कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि वाटर की ड्यूटी को इफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना था, यहाँ पे ड्यूटी की डेफिनेशन लिखनी थी। ड्यूटी क्या होता है, it is defined as the area of land in hectares which can be irrigated for growing crops if one cumec one cubic metre per second of water is supply continuously to the land for the base period, ठीक है। Factors affecting the duty of water, कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि ड्यूटी ऑफ वाटर को अफेक्ट करते हैं, क्या है सर, टाइप ऑफ क्रॉप हमारे पास अफेक्ट करेगा, बिल्कुल, क्लाइमेटिक कंडीशन हमारे पास अफेक्ट करेगी, system of irrigation, method of irrigation, quality of irrigation water, method of cultivation, time of irrigation and frequency of cultivation, type of soil and subsoil of the irrigated field, और नेक्स्ट है हमारे पास type of soil and subsoil of the area through which canal passes, canal condition, topography of the land, base period of the crop, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये हमारे पास कहीं ना कहीं क्या करेंगे सर, इसको अफेक्ट करने वाले हैं, ठीक है ना। इतने फैक्टर, कितने टाइप की क्रॉप होती है, तो टाइप ऑफ क्रॉप्स की अगर अपन बात करेंगे कैसे डिपेंड करेगा टाइप ऑफ क्रॉप पे, कैसे डिपेंड करेगा टाइप ऑफ क्रॉप पे, तो वो आपने बताया। क्लाइमेटिक कंडीशन पे कैसे डिपेंड, डिपेंड करेगा, क्योंकि यहाँ पे बोल रखा है सर क्या कि आपको केवल फैक्टर्स बताने नहीं है, उनको डिस्कस करना है। इसका मतलब जो फैक्टर हैं एक तो वो मेंशन करने हैं आपको, और फैक्टर्स किस तरीके से अफेक्ट कर रहे हैं वो भी आपको क्या करके चलना है, मेंशन करके चलना है, ठीक है ना, बिल्कुल। तो क्लाइमेटिक कंडीशन हो गया हमारे पास, सिस्टम ऑफ इरिगेशन, ये सारे के सारे मेथड जो हैं वो किस किस तरीके से आप यहाँ पे अफेक्ट कर रहे हैं, वो सारे का सारा एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे देना था, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन यहाँ पे देना था। बात समझ आ गई, बिल्कुल। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आप लोगों ने अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा। नेक्स्ट अगर सेकंड क्वेश्चन की अगर बात करूँ, सेकंड के ए पार्ट की, सेकंड क्वेश्चन है अपने पास, what are different forms of precipitation. Precipitation की अलग अलग फॉर्म हमारे पास क्या हो सकती हैं। तो फॉर्म्स ऑफ प्रेसिपिटेशन की अपन बात करें तो हमारे पास अलग अलग फॉर्म होती हैं, जैसे ड्रिजल हो गया हमारे पास, रेन हो गया हमारे पास, क्लेज हो गया, स्लीट हो गया, स्नो हो गया, स्नो हो गया, स्नो फ्लैक्स हो गया, ठीक है ना, हेल हो गया। ये सारे के सारे हमारे पास क्या है सर, कहीं ना कहीं फॉर्म्स हैं किसकी, प्रेसिपिटेशन की, किसकी, प्रेसिपिटेशन की। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, दस मार्क्स का अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है ना, ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग नहीं था, तो इसीलिए अच्छे से अगर आप इसमें टू द पॉइंट अगर बात कर रहे हैं तो आपको पूरे मार्क्स मिलने चाहिए, ठीक है ना, बिल्कुल। चलिए फिर अगर अपन बात करें नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है हमारे पास B part, a watershed has five non recording rain gauges comma installed in its area full stop the amount of rainfall recorded one for one of the years is given below. Rain gauge station जो दे रखे हैं वो अपन को कहीं ना कहीं पांच स्टेशन दे रखे हैं। एनुअल जो रेनफॉल हो रहा है वहाँ पे सेंटीमीटर में वो कितना है सर, हंड्रेड सेंटीमीटर, one twenty centimetre, one ninety centimetre, ninety five और वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। Find the required optimum number of non recording and recording rain gauges for this watershed. Assume an error of ten percent, ten percent in the estimation of mean rainfall. तो जो हमारे पास कहीं ना कहीं क्या होगा सर, एरर हम लोगों को टेन परसेंट एज्यूम करके चलना है जब हम लोग मीन रेनफॉल को कैलकुलेट करेंगे उसमें, ठीक है। तो अगर अपन बात करें, ये चीज़ें अपन को गिवन है। अगर अपन में बात करें मीन रेनफॉल की, तो मीन रेनफॉल हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, <clears throat> ये हमारे पास जो प्रेसिपिटेशन है उसको अपन मान लेते हैं पी वन, इसको पी टू, ये पी थ्री, पी फोर और पी फाइव। अगर मुझे मीन निकालना है तो मीन निकालना अपन जानते हैं, एवरेज निकालना है इसका, ठीक है। तो सारे से आ, सारों को ऐड किया, फाइव से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, तो मेरे पास मीन जो आ गया वो कितना आ गया सर मेरे पास वन ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर। अगर स्टैंडर्ड डेविएशन की अगर मैं बात करूँगा तो स्टैंडर्ड डेविएशन जो हमारे पास हो जाएगा यहाँ पे वो कितना हो जाएगा मेरे पास, अंडर रूट में P one minus P mean का whole square plus P two minus P mean का whole square plus dot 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 P five minus P mean का whole square upon upon under root में, मतलब अंडर रूट में एन माइनस वन, ठीक है।
तो अगर अपन बात करें, ये सारी वैल्यूज अपन ने कैलकुलेट की और यहाँ से हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन कितना निकल के आ गया sir, 37.98 centimetre. Coefficient of variation की अगर अपन कैलकुलेशन की बात करें तो वो हमारे पास क्या होता है, standard deviation upon mean precipitation जो हमारे पास है इंटू 100। तो हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन ये है और मीन जो हमारे पास कहीं ना कहीं प्रेसिपिटेशन है वो हमारे पास कितना है सर, इतना है। तो सीवी जो हमारे पास कॉफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकल के आएगा वो कितना आ जाएगा हमारे पास 30.134%। ऑप्टिमम नंबर ऑफ स्टेशंस की अगर अपन बात करेंगे तो उसका फॉर्मूला होता है हमारे पास capital N equals to C V upon epsilon का होल स्क्वायर। एप्सिलॉन हमारे पास क्या है, allowable, allowable degree of error in percentage, जो कि अपन को 10% दे रखा है, तो 10% से अपन ने डिवाइड कर दिया जो अपन ने कैलकुलेट किया है सीवी को, तो हमारे पास कितने रेन गेज निकल के आ गए हमारे पास, या नंबर ऑफ स्टेशन निकल के आ गए हमारे पास 10 नंबर ऑफ स्टेशन हमारे पास निकल के आ चुके हैं। अगर हम बात करूं तो according to W M O at least 10% of the total rain gauges should be of cell, self recording type. तो number of recording type rain gauges हमारे पास हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे sir, 1, and number of non recording type हमारे पास रेन गेज स्टेशन जो हो जाएंगे हमारे पास वो कितने हो जाएंगे, 9। मतलब <clears throat> हमारे पास 10 निकल के आए सर टोटल। इस 10 का अगर मैं, इस 10 का अगर मैं 10% निकालूंगा, इस 10 का अगर मैं 10% निकल के निकालूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा सर, 1। तो डब्ल्यू एम एम बोलता है कि सर आपको 10% जो हमारे पास टोटल कहीं ना कहीं रेन गेजेस हैं उनके 10% जो आपको लेने वो कैसे लेने, रिकॉर्डिंग और आ, बाकी कैसे रहने, नॉन रिकॉर्डिंग रहने। तो इसका मतलब अगर मैं बात करूँगा 10 हमारे पास टोटल निकल गया, उसका 10% लिया तो एक तो मेरे पास रिकॉर्डिंग रेन गेज स्टेशन हो गया और बाकी मेरे पास कैसे हो गए, नॉन रिकॉर्डिंग। ठीक है, बिल्कुल। नेक्स्ट में क्वेश्चन की बात करूँ तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है वो है given below are the monthly rainfall capital P and the corresponding run off values are for a period of 10 months for a catchment, comma, full stop, develop a correlation between R and F। तो आपको रिलेशन निकालना है किसके बीच में सर, आपको रिलेशन निकालना है आर और एफ के, पी के बीच में। हमें दे रखा है सर मंथ नंबर दे रखा है 1 2 3 4 10 तक दे रखा है अपन को मंथ नंबर, और यहाँ पे हमारे पास रेनफॉल जो है मंथली वो कितना है 4 सेंटीमीटर 22 सेंटीमीटर, ये सब अपन को गिवन है। आर जो हमारे पास है, रन ऑफ जो हमारे पास है वो कितना है सर 0.2 सेंटीमीटर, ये सब अपन को गिवन है। फिर अपन से अगर बात करें तो one of the most common methods to develop a correlation between the monthly rainfall P and runoff R is fit a linear regression line between R and P. तो अगर अपन बात करें the equation for straight line regression between R and P क्या होती है हमारे पास, R equals to A into P plus B. जहां पे अगर मैं बात करूंगा where coefficient A and B are given as, तो कॉफिशिएंट ए और बी मेरे पास क्या है, कांस्टेंट है, कॉफिशिएंट है, इनकी जो हमारे पास वैल्यू होती है वो हमारे पास क्या होती है, कैपिटल में N summation of P R minus summation of P into summation of R upon N into summation of P का whole square minus summation of P का होल स्क्वायर। और बी की जो हमारे पास वैल्यू होती है वो कितनी होती है, summation of R minus A summation of P upon N, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये हमारे पास हो जाएगा where N is the number of observation sets, हमारे पास कितने ऑब्जर्वेशन सेट हैं वो हमारे पास क्या है सर, एन है, ठीक है, बिल्कुल। The above correlation obtained is considered good if the value of correlation coefficient gamma is, uh, as calculated below lies between 0.6 to 1। अगर हमारे पास कोएफिशिएंट कोरिलेशन की जो वैल्यू है वो हमारे पास अगर 0.6 से 1 के बीच में आ जाती है तो हम लोग इसको क्या मान के चलेंगे सर, अच्छा मान के चलेंगे जो हमारे पास रेनफॉल है उसको। कोरिलेशन कोएफिशिएंट हमारे पास क्या हो जाएगा, gamma equals to N summation of P R minus summation of P into summation of R upon under root में N into summation of P का whole square minus summation of P का होल स्क्वायर इंटू ब्रैकेट में N into summation of R का whole square minus summation of R का होल स्क्वायर। तो अगर अपन बात करें पूरा का पूरा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। अगर मैं बात करूं for given data calculation for computing the run off rainfall correlation R are shown below in table. ये अपन को मंथ दे रखे हैं, ये अपन को क्या दे रखा है, रेनफॉल दे रखा है, ये अपन को रन ऑफ दे रखा है। अब यहाँ पे जो अपन को रिक्वायरमेंट है वो summation R, summation of R square की रिक्वायरमेंट है, समेशन ऑफ पी स्क्वायर की रिक्वायरमेंट है, तो अपन ने ये दोनों कैलकुलेट कर लिए, ठीक है ना। समेशन ऑफ पी निकाल लिया, इनको ऐड करके समेशन ऑफ आर निकाल लिया, समेशन ऑफ आर स्क्वायर निकाल लिया, समेशन ऑफ पी स्क्वायर निकाल लिया और मल्टीप्लिकेशन निकाल लिया अपन ने समेशन ऑफ पी आर का, ठीक है। ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करने के बाद एन जो अपन को गिवन है वो कितने मंथ गिवन है अपन को, 10 अपन को गिवन है। इसका मतलब ए इक्वल्स टू यहाँ पे सारी वैल्यूज रखी तो कांस्टेंट ए की वैल्यू अपन ने फाइंड आउट कर ली। सिमिलरली बी की वैल्यू अपन ने फाइंड आउट कर ली जो कि मेरे पास किसमें आ रही है, माइनस में minus one point nine two five eight. यहाँ पे मैंने वैल्यू पुट की तो मेरे पास जो रिलेशन आया हुआ है R equals to zero point four two seven three P minus one point nine two five eight, ठीक है ना। ये मेरे पास वैल्यू आ गई, ये मेरे पास रिलेशन आया इन दोनों में। फिर अगर मैं बात करूंगा कॉफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन कॉफिशिएंट की, तो यहाँ पर भी अपन ने सारी वैल्यू रखी और गामा की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई, 0.99। तो जैसा कि अपन ने पहले बोला था कि 0.6 से और ज़ीरो पॉइंट, अ, 0.6 से 1 के बीच में अगर लाई करेगी तो कोरिलेशन हमारे पास जो है वो क्या है, अच्छा कोरिलेशन है। तो इन दोनों के बीच में आर और पी के बीच में हमारे पास ये जो कोरिलेशन है वो क्या है सर, अच्छा है, गुड है, अगर मेरे पास वैल्यू जो आ रही है इसके बीच में आ रही है तो। चलिए फिर अगर मैं बात करूँ, फिर है हमारे पास डी क्वेश्चन क्या है, what are the factors affecting evaporation, evaporation from water surfaces, describe briefly method of estimating the evaporation from wa-, uh, weather data। ठीक है, तो अगर अपन बात करें the various factor affecting evaporation from the water surfaces are described below. Vapour pressure, ठीक है ना, पहला हमारे पास ये हो गया factor vapour pressure. Vapour pressure क्या होता है उसकी डेफिनेशन लिखनी है आपको। The rate of evaporation is proportional to the difference between the saturation vapour pressure EW at existing water temperature and the existing actual vapor pressure in the air.
और अगर अपन बात करेंगे डाल्टन्स का जो हमारे पास लॉ है उसने क्या दिया sir, E L equals to K into E bracket में E W minus E A. E L हमारे पास क्या है, rate of evaporation in M M per day. E W और ई ए हमारे पास क्या है sir, in M M of mercury H G, है ना, बिल्कुल। अगर मेरे पास ई डब्ल्यू जो है अगर वो ई ए से ज़्यादा है तब तो इवापोरेशन होगा, और अगर मेरे पास ई डब्ल्यू जो है मेरे पास अगर वो ई ए से कम है तब क्या होगा सर, कंडेंसेशन होगा, मतलब नीचे आएगा वाटर, है ना, बिल्कुल। के जो हमारे पास है, के की अगर बात करें तो कांस्टेंट हमारे पास depending upon the various factor like barometric pressure, humidity and wind velocity E T C. दूसरी जो हमारे पास चीज़ है, देखो फैक्टर्स की बात हो रही है, ठीक है ना, बिल्कुल। ये कौन कौन से हमारे पास फैक्टर्स हैं जो कि वाटर सरफेस को एवापोरेशन को अफेक्ट करेंगे। पहला हो गया हमारे पास वेपर प्रेशर, दूसरा होगा हमारे पास क्या टेम्परेचर, थर्ड होगा हमारे पास क्या विंड वेलोसिटी, फोर्थ होगा हमारे पास क्या एटमॉस्फेरिक प्रेशर, फिर होगा हमारे पास water quality, depth of water body. Discuss बोला है इसीलिए सारा का सारा आपको लिखना भी है उसके साथ, फैक्टर्स के साथ, shape and size of the water surface, ठीक है ना, बिल्कुल। या आप लोग वाटर वेपर कंटेंट और रेट ऑफ एवापोरेशन और विंड डायरेक्शन के बीच में आप लोग ग्राफ भी ड्रॉ कर सकते हैं यहाँ पे। फिर हमारे पास amount of water evaporated from a water surface estimated by following method. कौन कौन से मेथड हैं जो कि कहीं ना कहीं हमारे पास उस अमाउंट ऑफ वाटर जो कि एवापोरेट हुआ है उसको कैलकुलेट करने के काम में आते हैं। तो हमारे पास है using evap evaporimeter data, types of evaporimeter जो हमारे पास हैं वो कौन कौन से हैं, क्लास ए एवापोरेशन पैन, ठीक है ना, I S I standard pan, Colorado सुने Sunken pan, US geological survey floating pan. फिर अगर अपन बात करें एनालिटिकल जो हमारे पास मेथड है, वाटर बजट मेथड हो गया हमारे पास, एनर्जी बैलेंस मेथड हो गया हमारे पास, और कौन सा हो गया मास ट्रांसफर मेथड हो गया हमारे पास, ठीक है ना, बिल्कुल। इनके बारे में की पॉइंट्स लिखने थे आपको, किस किस पे बेस्ड हैं, ठीक है ना, पूरा डिस्कस नहीं करना है। इंपेरिकल इक्वेशन की अगर मैं बात करूंगा तो इंपेरिकल इक्वेशन जो हमारे पास है मेयर्स का फॉर्मूला है, ठीक है ना, मेयर्स का फॉर्मूला हमारे पास है, तो ये क्या हो जाएंगे हमारे पास इंपेरिकल मेथड, क्या हो जाएंगे इंपेरिकल मेथड। फिर हमारे पास question number third, question number third का A part, determine the determine the dimensions of a high rate trickling filter for the, uh, for the following data. Sewage flow जो दे रखा है वो कितना दे रखा है, थ्री मीटर पर डे। और अगर मैं बात करूंगा recirculation ratio 1.5, BOD of raw sewage कितना दे रखा है 250 milligram per litre, BOD remove in primary tank कितना दे रखा है 25%, फाइनल एफ्लुएंट बीओडी डिजायर्ड कितना दे रखा है 30 milligram per litre. By what percentage by what percentage the diameter of the filter will have to be modified if it is to be designed as a standard rate trickling filter for the above requirements. Full stop. Assume, assume depth of filter is 2 meter in both cases. ठीक है, बिल्कुल। तो अगर अपन बात करें बीओडी जो हमारे पास है रॉ सीवेज की पर डे की अगर बात करूँ तो वो कितनी हो जाएगी हमारे पास, मिलियन में अपन को दे रखा था तो ये कितनी हो जाएगी three into ten power six into two fifty into ten power six, ये किसमें कन्वर्ट कर लिया अपन ने केजी में। प्राइमरी टाइम की जो बीओडी हमारे पास वो कितनी है पच्चीस परसेंट, ठीक है ना। तो BOD entering per day in the trickling filter हमारे पास कितनी हो जाएगी सर, Hundred minus twenty five percent हमारे पास क्या है सर, इतनी बीओडी रिमूव हो रही है, कितने का, सेवन फिफ्टी का, इसका मतलब ये हमारे पास कितना रह जाएगा, five sixty two point five K G, ठीक है। Permissible BOD concentration in the effluent जो हमारे पास है वो कितनी होती है सर, थर्टी मिलीग्राम पर लीटर। तो BOD load per day allowed to go in the effluent हमारे पास कितनी हो जाएगी सर, टोटल हमारे पास थ्री इंटू टेन पास सिक्स। और अगर अपन बात करें <clears throat> अगर अपन बात करें BOD load per day allowed to go in the effluent, तो ये हो जाएगी हमारे पास थ्री इंटू टेन पास सिक्स। और अगर अपन बात करें और अगर अपन बात करें तो ये हमारे पास फाइनल एफ्लुएंट कितना दे रखा है हमें, थ्री थर्टी मिलीग्राम पर लीटर। तो इससे अपन ने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हमारे पास कितना हो गया सर, नाइन्टी के जी। BOD load to be removed by trickling filter per day, तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा सर, यहाँ पे कितना आया हमारे पास, बीओडी एंटर कितनी कर रही थी, five sixty two point five K G. और अगर मैं बात करूँ कितनी निकलेगी, तो BOD load per day allowed to go in the effluent, effluent में कितनी जा रही है सर, इतनी। इसका मतलब अगर मैं बात करूँगा टोटल बीओडी जो हमारे पास निकलेगी वो कितनी निकलेगी, जितनी अपन एंटर कर रहे हैं और जितनी अपन अलाउ कर रहे हैं एज ए एफ्लुएंट। इसका मतलब बीओडी कितनी हो गई यहाँ पे, four seventy two point five K G. Efficiency of trickling filter की अगर मैं बात करूँगा तो रिमूव्ड कितनी कर रहा है वो बीओडी और टोटल बीओडी एंटर कितनी कर रही है इंटू हंड्रेड, तो ये अपन ने निकाल लिया कितना आ गया, एट्टी फोर परसेंट। फिर अगर मैं बात करूँगा the efficiency of a high rate trickling filter is also given by formula, तो एफिशिएंसी जो हमारे पास होती है ट्रिकलिंग फिल्टर की वो हमारे पास क्या होती है, efficiency equals to hundred upon one plus zero point four four into under root में W upon V into F. F मेरे पास क्या है sir, one plus R upon one plus zero point one into R का होल स्क्वायर। आर क्या है, रिसर्कुलेशन रेशो जो हमारे पास वन पॉइंट फाइव है। तो अगर मैं बात करूँगा एफ यहाँ से वैल्यू हमारे पास निकल के आ गई कितनी, one point eight nine zero three. तो अगर मैं बात करूँगा यहाँ पे एफिशिएंसी हमारे पास ऊपर निकल के आ गई एट्टी फोर परसेंट। यहाँ से अपन क्या निकाल लेंगे sir, volume of the high rate trickling filter जो कि हमारे पास कितना आ गया sir, one five eight seven point eight two three metre cube. अगर मैं depth of, depth of filter अगर मैं मान के चलता हूँ दो मीटर सर, इसका मतलब जो मेरे पास एरिया हो जाएगा फिल्टर वो कितना हो जाएगा मेरे पास, पाई इंटू डी वन का whole square upon four equals to V one upon H one, ठीक है ना, बिल्कुल। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एरिया क्या होता है, volume upon depth of, depth of filter, ठीक है ना। Diameter of high rate trickling filter की अगर अपन बात करेंगे तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा, D one equals to four by pi into four by pi into, और ये हमारे पास वॉल्यूम कितना निकल के आया सर, वॉल्यूम अपॉन एच अपन ने यहाँ पे पुट कर दिया। मतलब इसको अपन अगर बात करें तो अपन को ये निकालना था, डायमीटर निकालना था, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा सर, ये हमारे पास हो जाएगा कहीं ना कहीं पाई इंटू डी वन का whole square upon four equals to V one upon H one. तो यहाँ से मुझे डी वन निकालना है तो मेरे पास क्या हो जाएगा sir, D one equals to V one into four upon pi into H one का स्क्वायर रूट।
वही अपन ने यहाँ पे किया। तो हमारे पास डायमीटर कितना निकल के आ गया sir, 31.794 metre. Efficiency of standard rate trickling filter की अगर मैं बात करूँगा तो हमारे पास क्या हो जाएगी sir, standard rate trickling filter की पहले मैंने we one के अकॉर्डिंग निकाला इसको, ठीक है ना। अब मैं किसके अकॉर्डिंग, अगर we to के अगर, अगर अकॉर्डिंग अगर, अगर मैं बात करूँ तो कितना हो जाएगा, efficiency equals to hundred upon one plus zero point four four under root में डब्ल्यू अपॉन we to. ये हमने नेट जो हमारे पास, अ, वेट आया केजी में वो रख दिया अपन ने यहाँ से, और यहाँ से क्या निकाल लिया अपन ने, we to निकाल लिया। सिमिलरली उसी तरीके से जैसे पहले निकाला अपन ने, तो ये हमारे पास डी टू आ गया, diameter of the standard rate trickling filter, दोनों का अपन ने निकाल लिया। तो अगर अपन बात करें, और अगर अपन बात करें diameter of high rate trickling filter का, तो हमारे पास डायमीटर ये आ गया, और स्टैंडर्ड रेट ट्रिकलिंग फिल्टर का हमारे पास डायमीटर जो है वो ये आ गया। तो हमारे पास अगर मैं बात करूँगा कितना डायमीटर मुझे इंक्रीज करना पड़ा परसेंटेज में, तो, अ, जो हमारे पास इसका निकल गया है स्टैंडर्ड रेट का वो कितना है इतना, और हाई रेट का कितना था मेरे पास इतना, तो इंटू हंड्रेड अगर मैं कर दूंगा तो कितने परसेंट मुझे डायमीटर को इंक्रीज करना पड़ेगा उसी पर्टिकुलर बीओडी को अचीव करने के लिए, वो हमारे पास निकल के आएगा thirty seven point four nine percent, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, बी पार्ट हमारे पास list methods of disinfection, write short note on disinfection by UV rays. तो हमें पहले ये बताना है सर डिसइंफेक्शन क्या होता है, ठीक है ना, कौन सा प्रोसेस है हमारे पास, फिर बताना, बताना है हमें method of disinfection. Physical method होता है हमारे पास, और क्या होता है केमिकल मेथड होता है। फिजिकल मेथड में बॉइलिंग कर सकते हैं, अल्ट्रावायलेट रे के द्वारा भी कर सकते हैं, और केमिकल की अगर मैं बात करूँगा तो केमिकल एजेंट हमारे पास ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अपन यूज़ कर सकते हैं, like chlorine, bromine, iodine, ozone, K M N O four और H two O two. Metal ions का यूज़ कर सकते हैं, जैसे, अ, सिल्वर हो गया और क्या हो गया कॉपर हो गया। एल्कलीज का यूज़ कर सकते हैं, एसिड्स का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। अ, <clears throat> जब पीएच हमारे पास ग्यारह से ज़्यादा है, पीएच हमारे पास किससे ज़्यादा है, अ, किससे कम है सर, तीन से कम है। एल्कलीज का यूज़ कब करेंगे, जब पीएच हमारे पास ग्यारह से ज़्यादा है, और एसिड्स का कब, जब पीएच हमारे पास तीन से कम है। तो ट्रीटमेंट विद यूवी रेज जो हमारे पास मेथड है वो पूरा पूरा मेथड यहाँ पे आपको क्या करना था सर, डिस्क्राइब करना था, ठीक है ना, बिल्कुल वही पूछा गया क्योंकि। नेक्स्ट हमारे पास क्या, draw the flow sheet showing sequence of various treatment units of a typical water treatment plant with perennial river as source of water, full stop, list these treatment units, units sequentially. तो अगर अपन बात करें पूरा का पूरा जो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट है उसका आपको डायग्राम बनाना था, ठीक है ना, ये काम करना आपको। एक एक यूनिट जो हमारे पास है उसको क्या करना था आपको यहाँ पे डिफाइन करना था, उसको क्या करना था यहाँ पे डिफाइन करना था। ये पूरा पूरा क्वेश्चन थ्योरेटिकल है, ठीक है ना, बिल्कुल। डिसइंफेक्शन हमारे पास लास्ट यूनिट होती है, तो लास्ट यूनिट तक आपको क्या करना था यहाँ पे सर बताना था कि यहाँ पे क्या अपन करने वाले हैं, उनको सबको डिस्क्राइब करना था, ठीक है, बिल्कुल थ्योरेटिकल क्वेश्चन है तो इसलिए मैं जस्ट बता रहा हूँ आपको। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो क्या है, डी। डी हमारे पास क्या है, design a sewer, design a sewer to severe population of thirty six thousand, the daily per capita water supply allowance being 135 liters of which 80% finds its way into the sewer. Full stop. The slope available for the sewer to be laid is 1 in 625 and the sewer should be designed to carry 4 times the dry weather flow when running full. Full stop. What would be the velocity of flow in the sewer when running full? Assume n equals to 0.012 in Manning's formula. ठीक है, तो अगर अपन बात करें पॉपुलेशन अपन को गिवन है, डेली पर कैपिटा डिमांड अपन को गिवन है, तो एवरेज डेली डिमांड अपन ने निकाल ली मल्टीप्लाई करके। Dry weather sewer, sewer discharge जो दे रखा है अपन को, अगर उसकी अगर अपन बात करेंगे <clears throat> तो वो कितना कर बोल रखा है 80%, तो 80% से अपन ने मल्टीप्लाई कर दिया तो हमारे पास कितना आ गया, ड्राई वेदर फ्लो डिस्चार्ज हमारे पास आ गया सीवर का कितना 3.88 M L D. Design discharge की अगर मैं बात करूंगा तो ये हमारे पास कितना दे रखा है सर, 4 टाइम्स दे रखा है, तो इसका मतलब ये हमारे पास कितना आ गया, ड्राई वेदर डिस्चार्ज 4 टाइम्स इसका किया अपन ने, और 4 टाइम्स करने के बाद, अ, पर डे से अपन 24 आवर्स से अपन ने कन्वर्ट कर लिया इसको किसमें सर, सेकंड्स में, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाने वाला है। डायमीटर ऑफ द सीवर अपन ने एज्यूम कर लिया डी, ठीक है ना, when we, uh, sewer is running full, तो हमारे पास एरिया क्या होगा, ये होगा। हाइड्रोलिक रेडियस जो हमारे पास होगी वो कितनी होगी, डी बाई फोर। मैनिंग्स की इक्वेशन जो हमारे पास है वो क्या है सर, हमारे पास Q equals to one upon N into A under root में, सॉरी are की power two by three into under root में एस। सारी वैल्यूज रखने के बाद यहाँ से अपन ने क्या निकाल लिया सर, डायमीटर निकाल लिया किसका, सीवर का। फिर हमें पता है वेलोसिटी ऑफ फ्लो जो हमारे पास होती है सीवर में when running flow, a, full, ये हमारे पास वेलोसिटी क्या होती है, डिस्चार्ज अपॉन एरिया। तो वहाँ से अपन ने क्या निकाल लिया सर, वेलोसिटी निकाल ली, जो कि दोनों चीज़ें हमसे पूछी थी। क्वेश्चन में आपसे अपन से यही पूछा था what would be the velocity of flow in the sewer when running full, ठीक है ना, बिल्कुल। तो अपन ने ये निकाल लिया, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास फोर्थ का जो हमारे पास ए पार्ट है वो क्या है हमारे पास, estimate the moisture content of a solid waste sample with the following composition, with the following composition. तो अगर मैं बात करूंगा क्या क्या दे रखा है सर, कंपोनेंट फूड का वेस्ट इतना है, पेपर का वेस्ट इतना है, कार्डबोर्ड इतना है, प्लास्टिक इतनी है, गार्डन ट्रिमिंग्स जो हमारे पास है वो इतनी है, वुड हमारे पास इतनी है, टिन कैंस जो हमारे पास हैं वो इतनी है। परसेंटेज भाई मास की अगर बात करेंगे तो ये 20% है, ये 40% है, 10%, इस तरीके से दे रखा है अपन को। इनमें मॉइस्चर कंटेंट की अगर बात करेंगे, फूड वेस्ट जो हमारे पास है उसमें गीला कितना है सर, 70%, इसमें 6%, 5%, ये सब दे रखा है अपन को, ठीक है, बिल्कुल। What is meant by solid waste management, और सॉलिड सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट से आप क्या समझते हैं वो पूछा है, ठीक है, बिल्कुल। तो अगर अपन बात करें सर टोटल जो हमारे पास आया सबका अगर मैं परसेंटेज लूंगा, देखो ये कितना दे रखा है 20, तो 20 अगर टोटल वेट अगर मैं मान लेता हूँ कितना सर, डब्लू, कितना है डब्लू, तो इसका 20%, 20% टोटल का, फिर कितना दे रखा है 40%, फिर कितना दे रखा है 10%, फिर कितना दे रखा है, फिर कितना दे रखा है मुझे 5 बार दे रखा है कितना 5 5 5 5, तो मैंने 4 से मल्टीप्लाई किया और 5 टाइम्स ले लिया किसका, डब्लू का, जो कि मेरे पास कितना आ गया सर 0.9 टाइम्स ऑफ डब्लू, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या हो गया, समेशन ऑफ द मास हो गया ऑल कंपोनेंट्स का सैंपल, जो मेरे पास सैंपल है डब्लू उसका।
Difference of total mass of the sample and the mass of components कितना हो जाएगा सर? टोटल हमारे पास कितना माना था अपन ने, डब्लू, और यहाँ पे हमारे पास टोटल जो हमारे पास आ रहा है वो कितना आ रहा है, zero point nine into W. तो डिफरेंस आ गया हमारे पास zero point one into W. Let us assume that this difference is equals to the mass of water in the sample. तो अगर अपन बात करें ये जो हमारे पास डिफरेंस है वो mass of water in the sample के बराबर है, तो component, component percentage by mass और moisture in percentage. Food waste, paper, cardboard, ठीक है ना, ये सारे के सारे जो हमें दे रखे थे वो परसेंटेज बाई मास में जो अपन ने निकाला है। अगर अपन बात करें तो टोटल हमारे पास डब्लू है, ठीक है ना, टोटल हमारे पास डब्लू है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर अपन उसके परसेंटेज अगर निकालना चाहेंगे तो वो कितना आ जाएगा सर हमारे पास जीरो पॉइंट टू डब्लू, क्योंकि वो कितना दे रखा है अपन को ट्वेंटी, कितना दे रखा है ट्वेंटी, तो ये कितना हो गया सर जीरो पॉइंट टू डब्लू, ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर डब्लू, ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट वन डब्लू, ये कितना हो जाएगा zero point five W, zero point zero five W, zero point zero five W और जीरो पॉइंट जीरो फाइव डब्लू। और वाटर जो हमारे पास है वो कितना है सर <clears throat> zero point one W. Similarly इनमें क्या निकाल लिया अपन ने, मॉइस्चर निकाल लिया, सब में क्या निकाल लिया, मॉइस्चर निकाल लिया टोटल वेट के <coughs> कंपैरिजन में, ठीक है, बिल्कुल। फिर अगर अपन बात करें moisture content of the sample की अगर मैं बात करूं तो summation of moisture of all components upon total mass of sample. तो हमारे पास ये जो समेशन आया वो कितना आया हमारे पास zero point three one one five W, ये हमारे पास टोटल समेशन है, और टोटल वेट जो हमारे पास है, total mass of the sample जो हमारे पास है वो कितना माना था डब्लू। हमारे पास जो मॉइस्चर कंटेंट की जो सैंपल में कितना मॉइस्चर कंटेंट हमारे पास प्रेजेंट है तो वो कितना आ गया thirty one point one five percent, ठीक है। अगर बात करें सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट क्या होता है तो वो पूछा है according to the solid waste management the collecting, treating, disposing of solid material that is discarded because it has served its purposes और इज नो लॉन्गर यूजफुल। तो ये वो सब दे रखा है हमें। Solid waste management include six functional element, कौन कौन से होते हैं? वेस्ट का जनरेशन काम करता है यहाँ पे, कितना वेस्ट जनरेट हुआ, ऑन साइट हैंडलिंग, उसको स्टोरेज करना, उसकी प्रोसेसिंग करना, उसको कलेक्ट करना, उसको ट्रांसफर करना, ट्रांसपोर्ट करना, प्रोसेसिंग एंड रिकवरिंग और डिस्पोज करना उसको, ठीक है, बिल्कुल, ये सारे हमारे पास फैक्टर्स हैं। <clears throat> नेक्स्ट हमारे पास define the following, field field irrigation requirement क्या होती है, field, sorry water application efficiency क्या होती है, वाटर स्टोरेज एफिशिएंसी क्या होती है, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी क्या होती है और कंजम्पशन यूज क्या होता है। ये सारी की सारी आप लोगों को बताने थे। डेफिनेशन आपको बतानी है, फील्ड इरिगेशन रिक्वायरमेंट जिसका फार्मूला है हमारे पास वो फार्मूला भी बताना है और वहाँ पे वो क्या इंडिकेट कर रहा है वो भी आपको वहाँ पे मेंशन करना है। फील्ड इरिगेशन रिक्वायरमेंट क्या होती है, वाटर एप्लीकेशन एफिशिएंसी क्या होती है, वाटर स्टोरेज एफिशिएंसी क्या होती है, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन एफिशिएंसी क्या होती है, ठीक है ना, बिल्कुल। कंजप्टिव यूज ऑफ और इवापोट्रांसपिरेशन क्या होता है, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें आपको बतानी थी यहाँ पे, थियोरेटिकल क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास है सी पार्ट, वो क्या है, if the normal annual precipitation at station X A and B and C are seven hundred M M, thousand M M, nine hundred M M and eight hundred M M respectively and the storm precipitation at three stations A, B and C were hundred M M, ninety M M and eighty M M respectively, what will be the storm precipitation for station X, ठीक है ना, बिल्कुल।
तो हम लोगों को कहीं ना कहीं क्या दे रखा है सर, <clears throat> नॉर्मल एनुअल प्रेसिपिटेशन जो हम लोग को दे रखा है वो कितना दे रखा है सर, 700 स्टेशन एक्स का, ठीक है ना, 1000, 900 और 800। फिर अगर अपन बात करें स्टॉर्म का जो प्रेसिपिटेशन दे रखा है वो कितना दे रखा है, 100 एम एम, ठीक है ना, ये तो नॉर्मल, ये स्टॉर्म का, अ, 90 एम एम और 80 एम एम। और पूछा जो हमसे है वो किसका पूछा है, स्टॉर्म प्रेसिपिटेशन, वो पूछा है स्टेशन एक्स का। तो 10% range for normal precipitation of any given station is between, is between किसके बीच में लाई करती है sir, 10% range of normal station, वो हमारे पास अगर बात करें जैसे 700 हमें दे रखा है तो उसका 10% कितना हो जाएगा 1.1, और अगर उसमें से 10% अगर मैं इंक्रीज करके लूँगा तो मेरे पास कितना हो जाएगा 1.1, और 10% अगर मैं डिक्रीज करके लूँगा तो कितना हो जाएगा 0.9 टाइम्स ऑफ 9 टाइम्स ऑफ नॉर्मल प्रेसिपिटेशन। तो इसके बीच में ही लाई करना चाहिए, ठीक है ना। तो ये हमारे पास वैल्यूज आ जाएंगे, कितने आ जाएंगे सेवन सिक्स, अ, सेवेंटी और 630, ठीक है ना, बिल्कुल। As normal precipitation of given station is above, is above 10% of the missing station, we have to use normal ratio method. Normal ratio method को अपन यूज करेंगे इसके अगर बीच में है तो, तो P X upon N X, मतलब जो हमारे पास स्टॉर्म प्रेसिपिटेशन अपॉन नॉर्मल जो प्रेसिपिटेशन है equals to 1 upon M P one upon N one plus P two upon N two dot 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 P M upon N M. अगर इसको अपन यूज़ करेंगे, सारी वैल्यूज अपन को पता है, अपन को यहाँ से क्या निकालना है सर, पी एक्स, जो कि कितना आ गया 70 एम एम हमारे पास आ चुका है। तो average precipitation of the at missing station is 70 M M, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है वो क्या है हमारे पास, determine the dissolved oxygen at the end of 2 days for the following data. Characteristics जो दे रखा है अपन को वो क्या दे रखा है, flow, dissolved oxygen, BOD, steam water का और वेस्ट वाटर दोनों का अपन को दे रखा है। डी ऑक्सीजनेशन जो कांस्टेंट है हमारे पास केडी वो कितना अज्यूम करना है 0.11 पर डे, और जो हमारे पास री ऑक्सीजनेशन कांस्टेंट है वो कितना है K R equals to 0.33 per day, ठीक है ना, बिल्कुल। ये सारी चीज़ें अपन को डेटा अपने पास ये है, हमें पता है सर कि स्ट्रीटर फेल्प्स का जो हमारे पास इक्वेशन होती है वो क्या होती है हमारे पास, D at any time T equals to K D into L upon K R minus K D bracket में टेन की power minus K D into T minus ten की power minus K R into T plus D naught into ten is power minus K R into T, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा। यहाँ से सारी की वैल्यूज अपन रखेंगे। Dissolve oxygen of mix at the start point, इसका मतलब टी इक्वल्स टू क्या हो गया सर, जीरो, टी इक्वल्स टू क्या हो गया जीरो। तो जैसे इसमें टी इक्वल्स टू अपन जीरो पुट करेंगे तो यहाँ से हमारे पास डी, डी नॉट जो हमारे पास आ गया, डी नॉट जो हमारे पास आ गया वो कितना आ गया हमारे पास eight point eight eight, eight point eight milligram per litre, ठीक है। BOD of the diluted mixture जो हमारे पास होता है वो क्या होता है हमारे पास, L equals to C S into Q S plus C W into Q W upon Q S plus Q W. ये सारी की सारी जो हमारे पास वैल्यूज़ हैं, इन सारी की सारी वैल्यूज़ को अगर अपन यहाँ पे पुट करेंगे, ये सारी की सारी जो वैल्यूज़ हैं अगर इन सारी वैल्यूज़ को अगर हम यहाँ पे पुट करेंगे तो हमारे पास क्या निकल के आ जाएगी, बीओडी निकल के आ जाएगी किसकी, डायल्यूटेड मिक्सचर की। फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है।
<clears throat> फिर दो दिन बाद सिमिलरली वही फॉर्मूला अपन ने निकाला और दो दिन बाद अपन ने क्या निकाल लिया सर, दो दिन बाद आपने, अ, हमने डिजॉल्व ऑक्सीजन निकाल लिया। तो अगर अपन बात करेंगे सैचुरेटेड हमारे पास ये है और, अ, टी टाइम पे अगर अपन बात करेंगे तो हमारे पास ये है, तो डेफिश-, डेफिशिएंट कितनी हुई, कितनी कमी हुई वो अपन ने यहाँ पे निकाल लिया, कितनी है sir, dissolve oxygen at the end of two days हमारे पास कितनी हो जाएगी सर, 4.86 मिलीग्राम पर लीटर, मिलीग्राम पर लीटर। अगर ये आपका आंसर आ रहा है तो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर जो हमारे पास 5 है वो क्या है, explain briefly noise pollution, its causes, effects and remedies. Second part है हमारे पास compute the average sound pressure level from the following sound pressure readings. Sound pressure की जो हमें रीडिंग दे रखी है उससे एवरेज साउंड प्रेशर पूछ रहा है, thirteen, uh, thirty nine D B A, fifty two D B A, uh, sixty seven D B A और सेवेंटी सेवन डी बी ए, ये अपन को दे रखी है। नॉइज़ पॉल्यूशन क्या होता है वो सब चीज़ें बतानी है, इसके कॉजेज़ क्या क्या हैं, इसके इफेक्ट क्या क्या हैं, वो सब चीज़ें बतानी है यहाँ पे, रेमेडीज़ क्या क्या हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चन था। फिर अगर अपन बात करें <clears throat> average sound level is given as कितना होता है sir, L P bar equals to twenty log one upon N summation of N equals to one to N ten की पावर एल एन अपॉन ट्वेंटी। यहाँ पे जैसे ही अपन सारी की सारी वैल्यूज़ को रखेंगे तो हमारे पास एल पी इक्वल्स टू कितना आ गया हमारे पास sixty seven point seven eight D B, जो कि फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, बिल्कुल कोई दिक्कत कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास इसका जो बी पार्ट है वो है हमारे पास explain the types of irrigation. कौन कौन से टाइप के हमारे पास इरिगेशन होते हैं, जैसा कि आपको पता है सरफेस इरिगेशन होता है, सरफेस में भी कौन सा होता है, फ्लो इरिगेशन, लिफ्ट इरिगेशन, ठीक है ना, flow irrigation, lift irrigation. Flow irrigation can be further sub divided into perennial irrigation, flood irrigation, sub surface irrigation जो हमारे पास है, ठीक है ना, वो बताया यहाँ पे। <coughs> और नेचुरल, अ, जो सब सरफेस <coughs> इरिगेशन है वो भी हमारे पास डिवाइड किया जा सकता है किस किस में, natural sub irrigation, artificial <coughs> sub irrigation, इस, इन सब चीज़ों में, <coughs> ठीक है ना, बिल्कुल <coughs> थ्योरेटिकल क्वेश्चन था। <coughs> फिर हमारे पास the areas between the isohyets are given in the table below, ठीक है, obtain the equivalent uniform depth. What is the depth of flow if the coefficient of runoff is 0.4? Find the volume of the runoff. <coughs> Isohyets की हाइट दे रखी है अपन को एम एम में, ठीक है। एरिया बिटवीन द आइसोहाइट्स जो दे रखा है स्क्वायर किलोमीटर में दे रखा है। इन दोनों आइसोहाइट्स के बीच का एरिया जो है हमारे पास वो कितना है सर, 60 स्क्वायर किलोमीटर, ये सब अपन को दे रखा है। पहले अपन ने यहाँ पे डायग्राम बनाया और डायग्राम के बाद अगर अपन बात करें तो पी वन पी टू जो हमें आइसोहाइट्स दे रखे हैं उनके बीच का एरिया जो हमारे पास है वो ये है, समेशन ऑफ एरिया निकाल लिया अपन ने। आइसो, आइसोहाइटल जो हमारे पास मेथड होता है एवरेज प्रेसिपिटेशन निकालने का, वो क्या होता है हमारे पास A one P one plus P two upon two plus, A two P two upon, P two plus P three upon two, ये सब अपॉन एरिया से अगर अपन डिवाइड कर देंगे टोटल से तो हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा, एवरेज प्रेसिपिटेशन निकल के आ जाएगा, जो कि हमारे पास कितना आ रहा है सर one thirty point zero four three M M. फिर अगर अपन बात करें इक्विवेलेंट यूनिफॉर्म डेप्थ की तो हमारे पास इतनी आ गई है, ठीक है ना, बिल्कुल। डेप्थ ऑफ फ्लो की अगर अपन बात करेंगे तो ये हमारे पास जो हो जाएगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा सर, इक्विवेलेंट Uniform depth into coefficient of run off से इसमें मल्टीप्लाई कर दिया, जो कि अपन को जीरो पॉइंट फोर दे रखा है। ये हमारे पास आ गया। Volume of the run off जो हमारे पास हो जाएगा एरिया, और अगर डेप्थ ऑफ फ्लो को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा सर, वॉल्यूम। क्या निकल के आ जाएगा, वॉल्यूम हमारे पास निकल के आ जाएगा। फिर अगर मैं बात करूंगा डी पार्ट की, determine the amount of evapotranspiration from an area if the total rainfall precipitated during a storm is 10 millimeters, given that, uh, given the, given the moisture antecedent moisture at the root in the soil was 5 millimeters, comma the loss of water due to seepage 2.5 millimeters, losses due to percolation 2 millimeters, surface runoff 3 millimeters and the moisture retained in the soil is 1 mm. तो अगर अपन बात करें, यहाँ पे अपन को काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी हैं। रेनफॉल अपन को इतना दे रखा है, जो मॉइस्चर इन द रूट दे रखा है वो इतना दे रखा है, सीपेज लॉस अपन को दे रखा है 2.5 एम एम, पर्कुलेशन लॉस जो दे रखा है अपन को वो 2 एम एम दे रखा है, सरफेस रन ऑफ जो दे रखा है वो 3 एम एम दे रखा है, moisture retained in the soil कितना दे रखा है 1 एम एम। तो अगर मैं बात करूँगा वाटर बजट इक्वेशन जो हमारे पास है वो हमारे पास क्या है sir, precipitation plus run off, ठीक है ना। <clears throat> रन ऑफ जो हमारे पास अलग अलग लॉसेज हुए हैं उन सबको अगर मैं माइनस कर दूं तो मेरे पास वो मॉइस्चर निकल के आ जाएगा जो कि हमारे पास क्या हुआ है सर, रिटेन हुआ है। क्या हुआ है, रिटेन हुआ है। तो अगर मैं बात करूंगा जो हमारे पास मॉइस्चर रिटेन हुआ है उसकी अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ से हमने क्या निकाल लिया सर, एल ई, जो हमारे पास loss due to evapo loss due to evapotranspiration जो हमारे पास है वो अपन ने यहाँ से निकाल लिया, ठीक है ना। तो अमाउंट ऑफ इवापोट्रांसपिरेशन 6.5 एम एम हमारे पास यहाँ से निकल के आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो हमारे पास 6 है उसकी अगर अपन बात करेंगे तो हमारे पास क्या है सर, इसका A part, explain briefly the function of the following for a typical canal head works, ठीक है। डिवाइड वॉल क्या होती है, गाइड बैंक क्या होते हैं, सेडिमेंट इजेक्टर क्या होते हैं। Explain briefly how does seepage endanger endanger the safety of the hydraulic structure on permeable foundation, permeable foundation, ठीक है, ये सब चीज़ें। तो डिवाइड वॉल क्या होती है, उसके मेन फंक्शन क्या होते हैं, किसको सर्व करती है, ये सब चीज़ें, ठीक है ना। गाइड बैंक क्या है, सेडिमेंट इजेक्टर क्या है, द सीपेज में भी इंडेंजर, वो सब बताना है आपको बाई पाइपिंग और अंडर माइनिंग, ठीक है ना। इस इस तरीके से हमारे पास क्या हो सकता है, सीपेज की प्रॉब्लम हो सकती है। <clears throat> बाई अपलिफ्ट प्रेशर ये क्रिएट कर सकता है, ठीक है ना। ये सब चीज़ें आपको थ्योरेटिकली वे में यहाँ पे बतानी थी। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो क्या है, write a short note on conservative use of water. तो कंजर्वेटिव यूज ऑफ वाटर जो हमारे पास है वो क्या होता है, ठीक है ना, उस पर शॉर्ट नोट लिखना है आपको। <coughs> अब देखो क्वेश्चन जो हमारे पास है वो 15 मार्क्स का है। अगर यहीं पे अपन से शॉर्ट नोट्स केवल बोल देता, 5 या 10 मार्क्स का अगर देता, तो अगर अपन बात करें तो यहीं पे अगर क्वेश्चन को ये करते अपन और थोड़े बहुत अगर अपन इसका factor affecting conservative use of water अगर कर देते तो काम चल जाता, तो काम चल जाता।
कि कौन कौन से इसके फैक्टर जो हमारे पास हैं वो अफेक्ट करते हैं। लेकिन अब हम अपन को क्या भी डिस्कस करना पड़ेगा, मेथड है क्योंकि पंद्रह मार्क्स का है तो methods to determine consumptive use, जैसा कि हमें पता है कौन सा ब्लेनी क्रिडल फार्मूला, फार्मूला लिखना है, इसके क्या क्या हमारे पास इंडिकेशन है वो लिखना है। दूसरा हमारे पास कौन सा Hargreave, Hargreave class A pan evaporation method वो बताना आपको, पेनमांस इक्वेशन बतानी है आपको, ठीक है ना, बिल्कुल ये सब चीज़ आपको यहाँ पे डिस्कस करनी थी। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है हमारे पास a waste water waste water treatment plant operating primary settling tank gets an inflow gets an inflow of 12.96 million liters per day with influent suspended solids concentration of 280 milligram per liter. Full stop. The primary settling tank has a removed efficiency of 59% with sludge concentration of 5%. If the volatile solids, solids concentration in settled sludge is 60% and the specific gravity of the volatile solids is 0.990 and the fixed solids concentration is 40% and the specific gravity of the fixed solids is 2.65. Determine the daily sludge production. कितना स्लज का प्रोडक्शन होगा डेली वो बताना है। टोटल सस्पेंडेड सॉलिड प्रोड्यूस हमारे पास कितने हैं sir? Total suspended solid produce हमको दे रखे हैं twelve point nine six million litres. तो इसको अपन ने कन्वर्ट कर लिया किसमें सर? केजी में। किसमें कन्वर्ट कर लिया सर? केजी में अपन ने इसको कन्वर्ट कर लिया है किससे मल्टीप्लाई करके, जो हमारे पास कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है उससे मल्टीप्लाई करके, ठीक है ना, बिल्कुल। कि टोटल सस्पेंडेड सॉलिड हमारे पास कितने हैं। ये जो हमारे पास कहीं ना कहीं पीएसटी जो हमारे पास प्राइमरी सेडिमेंटेशन टैंक है वो रिमूव, उसकी एफिशिएंसी कितनी रखी है सर? 59%। <clears throat> तो total produce sludge in PST जो हमारे पास हो जाएगा वो इसका कितना ले लेंगे अपन, 59% अपन ने ले लिया। तो वॉलेटाइल सॉलिड कॉन्सेंट्रेशन अपने पास कितनी हो जाएगी सर, उसकी अगर अपन बात करेंगे तो वो कितनी दे रखी है सर? 60%। कितनी दे रखी है? 60%। तो उसका कितना ले लिया अपन ने, ये जो हमारे पास कहीं ना कहीं टोटल प्रोड्यूस प्रोडक्शन जो आया हमारे पास इसका कितना ले लिया अपन ने, 60%। Volume of the volatile solid concentration ये हमारे पास कितनी हो जाएगी सर, जो हमारे पास वॉलेटाइल सॉलिड कॉन्सेंट्रेशन है ये अपॉन अगर मैं बात करूंगा, अपॉन अगर मैं बात करूंगा तो हम लोगों को स्पेसिफिक ग्रेविटी जो दे रखी है वॉलेटाइल सॉलिड की वो कितनी दे रखी है सर, 0.99। कितनी दे रखी है, 0.99 अपन को दे रखी है। तो अपन ने क्या कर दिया, इससे डिवाइड कर दिया, तो हमारे पास किसमें आ गया सर, ये किसमें आ गया, मीटर क्यूब में अपन ने कन्वर्ट कर लिया इसको। तो फिक्स्ड सॉलिड की जो हमारे पास कॉन्सेंट्रेशन है वो इसकी कितनी हो जाएगी सर, 40%। कितनी हो जाएगी इसकी, जो हमारे पास कहीं ना कहीं प्रोड्यूस टोटल स्लज जो हमारे पास है उसकी कितनी 40% दे रखी है, तो अपन ने उसकी 40% निकाल ली। फिक्स्ड सारे डेटा हमें कहीं ना कहीं क्वेश्चन में ही गिवन है तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Volume of fixed solid concentration V two equals to अगर मैं बात करूंगा तो वो हमारे पास कितनी हो जाएगी, फिक्स्ड सॉलिड की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो अपन उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी, तो हमारे पास कितना आ गया सर, लीटर से अपने मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर लिया है थाउजेंड से डिवाइड करके, ठीक है। तो zero point three two three one metre cube. Raw sludge has 95% moisture and remaining 5% as solid content. Let the total mass of a raw sludge produce कितना है सर, W, कितना है W। तो अगर, अ, टोटल मास मेरे पास W है तो इसका 5% जो मेरे पास है इक्वल्स टू मेरे पास किसके बराबर हो जाएगा सर, इक्वल्स टू हो जाएगा मेरे पास किसके बराबर, total mass of raw sludge. Total mass of raw sludge जो हम लोगों को दे रखा है वो हमारे पास कितना निकल के आया सर, वो हमारे पास निकल के आया three six three two, two eight point eight, उसके बराबर अपन ने कर दिया। तो यहाँ से हमारे पास कितना निकल के आ गया सर, डब्ल्यू हमारे पास निकल के आ गया। <clears throat> अगर ये मेरे पास रॉ स्लज है तो इसका मतलब इसमें मॉइस्चर कितना होगा सर, ये मेरे पास अगर रॉ स्लज है तो इसका मतलब इसमें मॉइस्चर कितना होगा सर, मेरे पास मॉइस्चर होगा इसमें 95%, कितना होगा 95% निकाल लिया उसका। Volume of water in raw sludge, volume of water in raw sludge, तो वी थ्री इक्वल्स टू हमारे पास volume of water in raw sludge, raw sludge में हमारे पास कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर है, तो मॉइस्चर जो हमारे पास है रॉ स्लज में उसको अपन ने यहाँ पे ये केजी में था, थाउजेंड से अपन ने इससे डिवाइड किया तो हमारे पास किसमें निकल के आ गया, मीटर क्यूब में, किसमें, मीटर क्यूब में। तो वॉल्यूम ऑफ, अ, डेली स्लज जो हमारे पास प्रोडक्शन हो गया वो हमारे पास कितना कितना हो गया सर, वी वन निकाला है अपन ने, वी टू निकाला है, वी थ्री निकाला है, तो टोटल हमारे पास मीटर क्यूब में कितना प्रोडक्शन हो जाएगा sir, seventy point five seven metre cube. फिर हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है हमारे पास, D, classify the solid waste giving suitable example for each of them, also explain the different methods of disposal of solid waste. तो ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आप लोगों से पूछा है कि क्ला-, आपको सॉलिड वेस्ट को क्लासीफाई करना है अलग-अलग एग्जाम्पल देते हुए, उसको अलग-अलग जो मेथड है उसके उनको एक्सप्लेन करना है आपको। तो पहले आपको ये बताना है कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है क्या, मतलब सॉलिड वेस्ट है क्या, मैनेजमेंट नहीं, सॉलिड वेस्ट है क्या वो बताना आपको, गार्बेज वगैरह, एशेज वगैरह, रबिश वगैरह, ये सब जो आते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। फिर आपको बताना है कि इसकी टेक्निकल क्लासिफिकेशन जो है वो किस किस के बेसिस पे है, ठीक है ना, house refuse, street refuse, trade refuse, collection of refuse, ठीक है ना, disposal of refuse, sanitary landfilling, burning of, burning और इंसिनरेशन, ठीक है ना, बिल्कुल। क्या है हमारे पास, barging it into the sea, ठीक है ना, वहाँ पे फेंक सकते हैं, पल्वराइजेशन, ठीक है ना, ये सब चीज़ें, कंपोस्टिंग हमारे पास, तो ये सब चीज़ें अपन ने जो पढ़ी हैं। आपको यहाँ पे मेथड्स बताने थे कौन कौन से हमारे पास मेथड होते हैं वेस्ट को, जो हमारे पास सॉलिड वेस्ट है, giving the suitable example for each of them and also explain the different methods of disposal of solid waste, कि सॉलिड वेस्ट को डिस्पोज करने के कौन कौन से हमारे पास मेथड होते हैं और सॉलिड वेस्ट को आपको क्लासीफाई करना था। तो ये आपका कहीं ना कहीं पेपर था जो कि 5 तारीख को हुआ था। अगर मैं इस पेपर की बात करूँ तो पेपर जो है वो, अ, थोड़ा सा डिज़ाइनिंग जो की गई है वो थोड़ा अच्छे लेवल पर डिज़ाइनिंग की गई है, तो अगर आपके मार्क्स थोड़े से कम भी आते हैं और यहाँ पे जो भी पेपर डिज़ाइन किया जाएगा ऐसा नहीं है कि आपको एज इट इज़ जो क्वेश्चन है वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मिल जाएंगे, अलग-अलग क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। क्यों? क्योंकि उससे आपकी अप्रोच डेवलप हो सके। क्या डेवलप हो सके? अप्रोच डेवलप हो सके। यहाँ पे इस पेपर का ये सॉल्यूशन नहीं कर रहे हैं अपन, अपन एग्जैक्टली देखना चाह रहे हैं कि एग्जाम में या फिर क्वेश्चन में पूछा क्या गया है और अपन उसको क्या कंटेंट दे रहे हैं और कितने कंटेंट की अपन को एडिशनली रिक्वायरमेंट है, वो चीज़ अपन ने देखी यहाँ पे, ठीक है ना, बिल्कुल। तो I hope आप सभी लोगों के मार्क्स अच्छे आ रहे होंगे और अब जो पेपर आने वाला है उसके लिए अच्छे से जी तोड़ मेहनत करके लग जाइए आप लोग, ठीक है ना, बिल्कुल। Thank you very much.